तो दोस्तों परसों यानी कि first of November twenty twenty one को इस बेहतरीन कंपनी के क्वार्टर टू के नंबर्स आने वाले हैं। और अगर क्वार्टर टू के नंबर्स में दोस्तों थोड़ा बहुत भी अगर यहाँ पर मार्जिन प्रेशर आता है तो इस स्टॉक में हमको गिरावट देखने को मिल सकती है। लेकिन मैं आपको कहना चाहूँगा दोस्तों, ये जो गिरावट आएगी ना, एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी लेके आएगी इस कंपनी में, क्योंकि देखिए हमने ज़्यादातर कंपनीज के अभी नंबर्स आए, हमने देखा कि यहाँ पर इनपुट कॉस्ट जो इन्फ्लेशन है हर कंपनी को दोस्तों यहाँ पर जो है प्रेशर दे रही है। तो हो सकता है इनपुट कॉस्ट का प्रेशर इसमें भी हमको आता हुआ देखने को मिल सकता है। मोस्ट प्रोबेबल चांस यही है कि आ सकता है, और आया तो मार्केट इसको भी दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा जो है स्टॉक प्राइस में हमको मार्केट में थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिलेगी। लेकिन हर गिरावट यहाँ पर अपॉर्चुनिटी होगी लॉन्ग टर्म के लिए। तो ये कौन सा स्टॉक है, क्यों अपॉर्चुनिटी है, इस वीडियो में दोस्तों पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा, तो वीडियो के साथ पूरा एंड तक बने रहिएगा। तो कौन सी कंपनी है दोस्तों और इस कंपनी के लिए क्या कहा गया है एक बड़े एनालिस्ट के द्वारा, उसको भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये कंपनी है दोस्तों यहाँ पर रिलैक्सो। जी हाँ दोस्तों, रिलैक्सो सुन के आप यहाँ पर आ, सुन के यहाँ पर आप निकल जाएंगे, लेकिन कई चीज़ें ऐसी हैं जो आपको जानना ज़रूरी है, वो मैं आपको इस वीडियो के दौरान बताऊंगा। तो वीडियो के साथ दोस्तों बने रहिए। सबसे पहले अगर हम बात करें तो मार्केट लीडर है दोस्तों ये वैल्यू सेगमेंट में, इसको दोस्तों यहाँ पर टक्कर देने वाला कोई नहीं है। यहाँ पर बाटा है और रिलैक्सो है, लेकिन वैल्यू सेगमेंट में बाटा भी दोस्तों इसके आसपास भी नहीं दिखता है। साथ ही साथ मैन्युफैक्चरिंग एक्सीलेंस बहुत ज़बरदस्त है, गजब की इनकी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटीज़ है, पैन इंडिया डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, रोबस्ट। यहाँ पर अगर आप बात करें तो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है ज़बरदस्त, फ्री कैश फ्लो ये कंपनी जनरेट करती है और अपने बिजनेस में उसको रीइन्वेस्ट करती है। अगेन उस पर आर ओ सी बहुत अच्छा कंपनी जनरेट करती है। और दोस्तों ऐसी बात नहीं है कि ये कंपनी जो है पिछले थोड़े सालों से ये काम कर रही है, ये कंपनी दोस्तों पुरानी है और काफ़ी लगातार जो पास्ट में अगर हम बात करते हैं उस कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही ज़बरदस्त है कैश फ्लो को अपने रीइन्वेस्ट करने का। साथ ही साथ ग्रोथ की बात करें तो अभी मैं ग्रोथ भी आपको बताऊंगा। तो ग्रोथ की अगर बात करें दोस्तों, attractive dynamics of Indian footwear industry, जहां पर अगर बात करें, देखिए इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स मैं आपको बता रहा हूं कि इंडिया अभी भी दोस्तों एक अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट है। पर कैपिटा कंजम्पशन जो है अभी भी इंडिया में राउंड ऑफ में अगर हम बात करें तो दो पेयर आप मान के सक मान मान के चल सकते हैं पर एनम, मतलब कि दो जोड़ी हम जूते यहाँ पर जूते चप्पल पहनते हैं, उससे ज़्यादा हम नहीं करते हैं अगर एवरेज की बात की जाए, ठीक है। On an average two pairs per annum यहाँ पर कंजम्पशन है पर कैपिटा। ग्लोबल एवरेज तीन पेयर का है और डेवलप्ड कंट्रीज में यही एवरेज छः से सात जोड़ी जूते चप्पलों का है। मतलब कि वो लोग डेवलप्ड कंट्रीज में छः से सात जोड़ी हमेशा हर साल यहाँ पर वो चेंज करते हैं। तो इंडिया भी दोस्तों उसी पथ पे अग्रसर है। आपको पता है इंडिया अभी एक इमर्जिंग नेशन है। यहाँ पर जैसे जैसे राइजिंग जो इनकम है राइज होगी, डिस्पोजेबल इनकम बढ़ेगी, तो हमारा कंजम्पशन भी यहाँ पर बढ़ेगा। अगर मैं अपनी बात करूँ तो पहले दोस्तों मैं जो है एक चप्पल एक जूते एक जोड़ी जूते में पूरा साल भर निकाल निकालता था जब हमारा कंडीशन इतनी ठीक नहीं थी। लेकिन आजकल हम देखें तो मेरे पास दोस्तों खुद यहाँ पर तीन जोड़ी जूते हैं, दो जोड़ी चप्पल हैं। तो धीरे धीरे स्टैंडर्ड यहाँ पर बढ़ रहा है। तो रिलैक्सो दोस्तों उस मार्केट को ज़बरदस्त पेनिट्रेट करता है और रिलैक्सो दोस्तों यहाँ से एक लॉन्ग टर्म स्टोरी है, ऐसा नहीं है शॉर्ट टर्म की बात करें, long term story, growth story अभी भी अभी भी यहाँ पर इंटैक्ट नजर आती है रिलैक्सो की।
और देखिए जैसे हम बता रहे हैं कि डिस्पोजेबल इनकम जैसे जैसे बढ़ेगी हर इंडिविजुअल का दोस्तों यहाँ पर कंजम्पशन बढ़ेगा। साथ ही साथ इंडस्ट्री जो है अंडर पेनिट्रेटेड है, एक्सपोर्ट मार्केट अभी भी आप देखिए currently India exports only ten percent of footwear produced with the domestic market being the major contributor of around ninety percent. तो अभी भी देखिए सिर्फ इंडिया टेन परसेंट यहाँ पर एक्सपोर्ट करता है, तो अभी भी काफ़ी हेडरूम है यहाँ पर ग्रोथ का हमको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ डिजिटल अप्रोच पे भी दोस्तों ये काफ़ी काम कर रहे हैं, अभी हम बात करेंगे। देखिए मार्केट लीडर है वैल्यू सेगमेंट में, प्रोडक्ट portfolio बहुत शानदार है, हर तरह के ब्रांड हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा। एक ब्रांड इक्विटी यहाँ पर जनरेट कर लिया। अगर ब्रांड्स की बात करें तो देखिए Sparx, Boston, Flite, Relaxo, Bahamas, Schoolmate, Kids, Mary Jane और सारे बड़े एक्टर्स इनके साथ जो है एंडोर्स करते हैं। हम रणवीर सिंह की बात करें, सलमान की बात करें, अक्षय की बात करें, सारे बड़े दिग्गज दोस्तों टॉप जो एक्टर्स हैं इसके ब्रांड को एंडोर्स करते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ज़बरदस्त यहाँ पर कंपनी मार्केटिंग जो है अच्छी खासी करती है। और मैन्युफैक्चरिंग एक्सीलेंस की बात करें तो एट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं इनके पास, जहां पर seven point five lakh per pair per day ये बनाते हैं। देखिए दोस्तों, और उन्नीस करोड़ पेयर ये एनुअली बेचते हैं। और अभी भी आप बात करें तो मार्केट शेयर रिलैक्सो का बहुत कम है। तो जैसे हम बोल रहे हैं दोस्तों, जो हेडरूम है ग्रोथ का वो यहाँ से बहुत ज़्यादा है। तो आप अगर अगले पाँच से दस साल पंद्रह साल फुटवेयर सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो रिलैक्सो यहाँ पर एक परफेक्ट चॉइस बनती है। आंख बंद करके इस कंपनी में पैसा लगाया जा सकता है। मैनेजमेंट भी बहुत अच्छा है और एफिशिएंट भी है। और देखिए आप डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की बात करें तो पचास हज़ार से ज़्यादा दोस्तों रिटेलर्स हैं इनके पास, डिस्ट्रीब्यूटर साढ़े छः सौ से ज़्यादा। देखिए E B O three ninety eight countries, कितनी कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट करते हैं। देखिए अभी एक्सपोर्ट अभी थर्टी कंट्रीज़ में ही कर रहे हैं। ओवरसीज़ ऑफिस जो दुबई में एक एक ओवरसीज़ ऑफिस है, अभी भी यहाँ से जैसे मैंने आपको बताया एक्सपोर्ट ओनली टेन परसेंट होता है, तो आप समझिए कि अभी भी कितना यहाँ से हम इसमें ग्रो कर सकते हैं। और साथ ही जैसे हम बात कर रहे थे अपनी ऑनलाइन प्रेजेंस को दोस्तों कंपनी यहाँ पर बढ़ा रही है। अभी एक न्यूज़ आ रही थी थोड़े दिन पहले, जब इन्होंने क्या करा है डिजिटल प्लेटफॉर्म पे ये पहले अपना एडवर्टीजमेंट लॉन्च करेंगे, उसके बाद ये टीवी पे आएंगे। तो डिजिटल प्रेजेंस को बढ़ा रहे हैं और डिजिटल मार्केट दोस्तों यहाँ से ग्रो होगा, तो उसलिए यहाँ पर इनकी जो है ब्रांड प्रेजेंस और ऑनलाइन प्रेजेंस भी बढ़ेगी। तो ये अपने आप में एक बहुत ही पॉजिटिव है। तो ये होगी दोस्तों सारी चीज़ें। अब यहाँ पर एक बड़े एनालिस्ट हैं, उनकी तरफ से यहाँ पर एक बयान आया है। कौन है ये? विलियम ओनील। तो यहाँ पर वो बोल रहे हैं कि रिलैक्सो दोस्तों यहाँ पर वो जो है उस पर बुलिश हैं। एक यहाँ पर एक गोल्डी लॉक सिनेरियो यहाँ पर जो है बनता हुआ नजर आ रहा है, मतलब कि एक ऐसी इकोनॉमी जो कि एक मतलब स्टेबल तरीके से ग्रो होगी। तो उसमें दोस्तों यहाँ पर बोला है कि कंजम्पशन सेक्टर पे बुलिश है और उसमें रिलैक्सो का यहाँ पर उन्होंने जो है जिक्र किया है। देखिए ये जो है लेटेस्ट अपडेट हमको कल की देखने को मिल रही है। तो इसमें आप दोस्तों अगर मौका मिलता है, एक तारीख को हमको यहाँ पर रिजल्ट आएंगे, एनालिसिस करेंगे, मौका मिलता है तो आप इसमें ज़रूर बाय करके चल सकते हैं। और मैनेजमेंट ने भी दोस्तों यहाँ पर बोला है कि अभी देखिए वेस्ट और साउथ अंडर पेनिट्रेटेड है, नॉर्थ में रिलैक्सो की टक्कर नहीं है, लेकिन वेस्ट और साउथ अभी भी अंडर पेनिट्रेटेड है, तो वहाँ पर ये काफ़ी फोकस कर रहे हैं और अच्छी खासी मार्केटिंग स्पेंडिंग भी दोस्तों अभी वापस से कर रहे हैं, क्योंकि लॉकडाउन के समय कोविड के टाइम इन्होंने अपनी जो है स्पेंडिंग कम कर दी थी, वो अब वापस से ये बढ़ा रहे हैं धीरे धीरे।
तो अब चलते हैं दोस्तों हम यहाँ पर एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न पे देखिए, सेवेंटी पॉइंट नाइन टू जो है प्रमोटर्स के पास है, मतलब प्रमोटर्स अपने बिजनेस पे दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है पॉजिटिव हैं। तो ज़्यादातर जो प्रमोटर्स के पास स्टेक हैं, एफ I S के पास यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव सिक्स है, डी I S के पास सेवन पॉइंट वन सेवन है, पब्लिक के पास ज़्यादा नहीं है। और इसमें से पी एम एस भी हैं, एच एन आईज भी हैं, इंस्टीट्यूशंस भी यहाँ पर इन्वेस्टेड है। तो आप समझिए ज़्यादा पब्लिक यहाँ पर इन्वेस्टेड नहीं है, तो स्ट्रॉन्ग हैंड्स में यह माल पड़ा हुआ है। अगर मौका मिलता है तो ज़रूर दोस्तों आप भी उस स्ट्रॉन्ग हैंड्स वो स्ट्रॉन्ग हैंड से माल अगर थोड़ा बहुत निकल जाता है, थोड़ा सा बहुत बटोर बटोर लीजिएगा, अपने portfolio में बटोर लीजिएगा, बहुत ही शानदार कंपनी है। टेक्निकल चार्ट पे बात करें तो ऊपरी स्तर पे दोस्तों थोड़े दिन ही कंसोलिडेट थोड़े दिन से कंसोलिडेट कर रहा है। अगर मार्केट यहाँ पर नेगेटिवली रिएक्ट करता है नंबर्स को तो मेरे ख्याल से ये करीब आपको वापस से एक बार बारह सौ पचास के लेवल पे आता हुआ देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी होगी इसमें लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करने की। लेकिन अगर आपने अभी तक निवेश नहीं किया है तो आप यहाँ पर कुछ क्वांटिटी उठा सकते हैं दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लॉन्ग टर्म में ये कंपनी ऊपर ही जाएगी। कई इसने ऑल टाइम हाइज बनाए हैं पास्ट में भी और ऑल टाइम हाइज को भी ये हमेशा ब्रेक करती रहेगी। तो आप थोड़ी बहुत क्वांटिटी यहाँ पर उठा सकते हैं। नंबर्स का वेट कीजिए, नंबर अच्छे आए तब भी क्वांटिटी उठाइएगा, और नंबर अच्छे खराब आए, मार्केट इसको जो है मार्केट में करेक्शन आती है स्टॉक में, तो यहाँ पर और आप हैवीली थोड़ा सा अग्रेसिवली इसमें कंसिडर कर सकते हैं इस स्टॉक को, क्योंकि स्टॉक की बात दोस्तों हम हमेशा करते ही हैं। Core portfolio stock है, कंसिस्टेंट कंपाउंडर है और डुओपोली है, वैल्यू सेगमेंट में मोनोपोली है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई क्वेश्चन डाउट है कमेंट बॉक्स जरूर पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.